Theory of superconductivity. Well, ये जो वर्ड है ये थोड़ा सा एक बड़ा ही सोफिस्टिकेटेड सा वर्ड लगता है, phenomenological. Phenomenological वर्ड से आप ये समझ लो कि हम एक ऐसे कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं जहाँ हम मैक्रोस्कोपिक जो ऑब्जर्वेशंस हैं, मैक्रोस्कोपिक ऑब्जर्वेशंस के बेस पर हम किसी सिस्टम को एक्सप्लेन करना चाहते हैं। किसी सिस्टम का जो व्यवहार है उस व्यवहार को हम एक्सप्लेन करना चाहते हैं by the by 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 observing the macroscopic observations. I hope आप लोग समझ रहे होंगे माइक्रोस्कोपिक और मैक्रोस्कोपिक का मतलब। माइक्रो, अगर हम यहाँ पर एक सीधे से वर्ड करें तो हमारे लिए माइक्रोस्कोपिक का मतलब है कि हम इलेक्ट्रॉन, एटम, इन सबको इंक्लूड करके चले। माइन्यूटेस्ट लेवल पर जा करके अगर हम अपने ऑब्जर्वेशन को देख रहे हैं, हम किसी चीज़ को एक्सप्लेन कर रहे हैं माइन्यूटेस्ट लेवल पर जा करके, तो हम उसकी microscopic theory को डील कर रहे हैं। तो अब इसको, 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 इसको आप चाहे क्वांटम मैकेनिकल थ्योरी कहो, चाहे एटॉमिक थ्योरी कहो, या बहुत तेज नहीं तो डिटेल्ड थ्योरी कहते हैं। तो वो जो थ्योरी है वो डिटेल्ड थ्योरी, जिसे हम लोग ने बीसीएस थ्योरी पढ़ा था। BCS theory is a detailed theory, it is a kind of quantum mechanical theory, जहाँ इलेक्ट्रॉन्स के बीच में किस तरह का फोर्स काम कर रहा है, आयन की लेयर उन इलेक्ट्रॉनों को कैसे प्रभावित कर रही है, ये सारी चीजें हम वहाँ पर पढ़ते हैं माइक्रोस्कोपिक लेवल पर। लेकिन अभी हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं, एक, एक तरह से आप कह लो, अ, मैक्रोस्कोपिक थ्योरी, जहाँ हम गहराई में नहीं उतरेंगे, सिस्टम के अंदर क्या हो रहा है, सुपर कंडक्टर के अंदर क्या हो रहा है, जो हम मोटे-मोटे तौर पर उसके ऑब्जर्वेशन ले पा रहे हैं, हम सिर्फ उन्हीं ऑब्जर्वेशन के बेसिस पर superconductivity को एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं। ये जो थ्योरी थी, it was, uh, developed by Ginzburg and Landau, दोनों रशियन थे। तो Ginzburg और Landau की ये थ्योरी थी। और ये जो समय था ये वही करीब कोल्ड वॉर का समय था। कोल्ड वॉर मतलब जब दूसरा विश्व युद्ध खत्म हो गया, तो अगर थोड़ा बहुत इतिहास आप लोग, अ, जानें तो आपको पता चलेगा कि विश्व युद्ध के दौरान जो देश थे वो दो ध्रुवों में बटे थे, अलायंस थे और जो दूसरे तरह के देश थे। तो हुआ क्या कि विश्व युद्ध खत्म होने के बाद 1950-60 के दौरान यूएसएसआर जो रूस था वो और जो अमेरिका था, इन दोनों के बीच में सुप्रीमेसी की लड़ाई शुरू हो गई कि कौन दुनिया में सबसे बड़ा देश है, कौन सबसे ज़्यादा डेवलप्ड उन्नत देश है विज्ञान के मामले में, हथियार के मामले में, टैक्टिक्स के मामले में। तो उस समय अमेरिकन्स और जो रशियंस थे वो दो अलग धड़े बन गए। अमेरिकन्स यूरोपियों का साथ मिल गया था, लेकिन रसिया, आज जो रसिया रूस है वो उस समय उसको यूएसएसआर कहते थे, वो अलग था। तो Russian was very capable, Russians भी बहुत कैपेबल थे और बहुत सारी चीज़ें रशियंस ने इंडिपेंडेंटली डेवलप की थी। जैसे आप लोगों ने सुना होगा, इतिहास में बताया जाता है कि पहला जो स्पेस की तरफ जाने का रेस थी उसको रसिया ने जीता था। सबसे पहले उसने स्पुतनिक भेजा था, उसने सबसे पहले वहाँ पर जहाँ रॉकेट भेजे थे। लेकिन इंसान को उतारने की जो सबसे पहला यूरी गैगरिन जो पहले इंसान थे जो अंतरिक्ष में गए थे, रशियन थे, लेकिन चाँद पर उतरने की जब बारी आई तो उसमें अमेरिका पहले बाजी मारता है और वो वहाँ पर नील आर्मस्ट्रांग को उतारता है। फिर उसके बाद जो पहला स्पेस स्टेशन बनाने की बारी आती है तो रसिया स्पेस स्टेशन बनाता है, उसको मीर कहते थे, अब तो वो ख़त्म हो चुका है स्पेस स्टेशन। तो इस तरह से हमारे पास कई सारी चीज़ें हैं जो हम टसल देखते हैं यूएसएसआर और अमेरिका के बीच में। ऐसा ही टसल साइंटिफिक कम्युनिटी में भी था। एक तरफ जहाँ एरिजोना यूनिवर्सिटी यूएसए के वहाँ पर बीसीएस थ्योरी डेवलप हो रही थी, वहीं दूसरी तरफ गाइजनबर्ग और जो लेडाउ थे, ये दो लोगों ने एक phenomenological theory डेवलप की थी superconductivity की। चूँकि धीरे धीरे अमेरिका का वर्चस्व बढ़ता जा रहा था, तो इसलिए दुनिया में लोगों को जो पॉपुलराइज करने की बात आई तो हम बीसीएस थ्योरी को ज़्यादा पॉपुलराइज पाते हैं। एक तो ये है। दूसरा जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम था रसिया के, हम बहुत सारे साइंटिस्टों के काम किस लिए नहीं पढ़ते हैं, क्योंकि आज की डेट में अमेरिका वो रेस जीत चुका है। अमेरिका आज दुनिया का सबसे नंबर एक देश है, तो उसने बहुत सारी चीज़ें खत्म कर दी हैं और रशियंस अपनी भाषा में लिखते थे इसलिए भी। तो जो ये phenomenological theory है, ये है तो बहुत ही वास्ट थ्योरी, लेकिन आज के लिटरेचर में ये कम मिलती है क्योंकि ये रशियन लैंग्वेज में लिखी गई थी। रशियंस अंग्रेजी नहीं लिखते थे, आज भी बहुत कम लिखते हैं, तो वो अपनी लैंग्वेज को यूज करते थे। और अमेरिकन की तो मातृभाषा ही अंग्रेजी है, अंग्रेजी पूरी दुनिया ने एक्सेप्ट कर ली है, तो इसलिए भी थोड़ा सा पॉपुलराइजेशन लेवल पर भी वो चीज़ें हैं। तो Russians are still kind of best mind in the field of science. So हम ये जो थ्योरी पढ़ रहे हैं, हम, हम ये उन दो लोगों के नाम पे पढ़ रहे हैं जिन्होंने इसको डेवलप किया था। तो एक थे Ginzburg एंड दूसरे थे लेदाओ। तो इसको हम Ginzburg–Landau theory कहते हैं, जीएल थ्योरी भी इसको कहा जाता है। ओके, सो चाहे हम इसको इस तरह से कहें, चाहे इसको phenomenological theory कहें। अल्टीमेटली आखिर में जाकर के Ginzburg और Landau दोनों को ही फिजिक्स का नोबेल मिला था, अलग-अलग सालों में, अलग-अलग ईयर्स में इनको ये फिजिक्स के नोबेल दिए गए थे। अब होता क्या है, अभी तक हमने सुपर कंडक्टर किनको पढ़ा है। सुपर कंडक्टर के नाम पर अगर हमारे पास अभी है तो मरकरी है, जिसको सबसे पहले क्रैमिंग ओन ने ठंडा किया था लो टेम्परेचर पर, और उसकी वजह से उन्होंने superconductivity को देखा था। लेकिन समय के साथ साथ जैसे जैसे डेवलपमेंट होता चला गया और टेक्नोलॉजिकल ग्रोथ होनी शुरू हो गई, तो हमारे पास कई तरह के मटेरियल आ गए हैं। तो आज की डेट में हम एक सुपर कंडक्टर को यूज करते हैं जिसका नाम है येट्रियम बेरियम कॉपर ऑक्साइड। इस पूरे एक, एक तरह का अलॉय है, एक तरह का कंपोजिट मटेरियल है येट्रियम बेरियम कॉपर ऑक्साइड। उस येट्रियम बेरियम कॉपर ऑक्साइड में जब ऑब्जर्वेशंस किए गए तो उसके लिए ये थ्योरी डेवलप की गई थी। तो phenomenological theory जो है वो मरकरी और उनके अलावा भी जो और हायर ग्रेड के जो सुपर कंडक्टर्स होते हैं उनके लिए डेवलप की गई है। तो it is a kind of mathematical physical theory of superconductivity which is valid for particularly type 2 superconductors. तो थोड़ा सा लिख भी लीजिएगा आप लोग, पेन पेंसिल का इस्तेमाल करिएगा, कॉपी के साथ बैठिएगा। Phenomenological theory के बारे में लिख लीजिए। Uh, phenomenological theory is a mathematical physical theory of superconductivity. Phenomenological theory of superconductivity is a mathematical physical theory of superconductivity. Uh, किसी का माइक खुला है, आप प्लीज अपना माइक बंद कर लो। Superconductivity theory which is valid for which is valid for type 2 superconductor, valid for type 2 superconductor. तो यहाँ हम लिख देते हैं कि ये जो थ्योरी थी ये टाइप 2 सुपरकंडक्टर्स के लिए एक्सप्लेन की गई थी। तो यहाँ से भी एक डिफरेंस भी आप समझ लो, जो बीसीएस थ्योरी थी वो पर्टिकुलरली जो टाइप 1 सुपरकंडक्टर्स थे उनके लिए स्पेसिफिकली बनाई गई थी, और जो ये जीएल थ्योरी है इसको हम टाइप 2 सुपरकंडक्टर्स के लिए ज़्यादा वैलिड होता हुआ पाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि दोनों थ्योरी एक दूसरे का रिप्लेसमेंट है। बीसीएस थ्योरी के रिजीम टाइप 1 है और जीएल थ्योरी का जो रिजीम है वो टाइप 2 है।
ओके, तो इस तरह से हमारे पास थ्योरी का पूरा एक्सप्लेनेशन है यहाँ पर। अच्छा, अब आगे लिखो कि, अ, this theory was developed by Geisenberg, Ginzburg and Landau and Landau to study the, to study the microscopic properties, to study the microscopic properties. आगे लिखो, this theory is specifically useful, this theory is specifically useful for the explanation of yttrium, barium, copper oxide यानी YBCO family of superconductors. Specifically useful for yttrium, barium, copper oxide family of superconductor, which are, which are high temperature, which are high temperature superconductors. तो ये जो सुपरकंडक्टर है जिसको हमने नाम दिया है YBCO, yttrium barium copper oxide family, ये हाई टेम्परेचर सुपरकंडक्टर होते हैं। अच्छा, यहाँ पर हाई टेम्परेचर सुपरकंडक्टर कहने का मतलब क्या है, जरा इसको समझ लो। देखो, जब मरकरी की बात करते थे तो मरकरी superconductivity कब शो करता है? 4.2 केल्विन पर, यानी लगभग लगभग minus two sixty nine degree centigrade पर। ये बहुत कम टेम्परेचर है। और जो ये YBCO family के जो सुपरकंडक्टर हैं, ये करीब करीब 72 केल्विन पर अपनी superconductivity शो करना शुरू कर देते हैं। यानी आप करीब करीब मान लो 198 डिग्री सेंटीग्रेड तक ही आपको ठंडा करना पड़ेगा। तो देख रहे हो कि जो मरकरी है इसमें superconductivity देखने के लिए आपको minus two sixty nine degree centigrade तक ठंडा करना पड़ता है। काफी ठंडा और काफी कम वैल्यू है। और वहाँ पर उसके कंपैरिजन में अगर आपको YBCO family का देखना है तो आपको केवल minus one ninety eight degree centigrade तक देखना पड़ेगा। है ये भी कम वैल्यू, लेकिन तुलना करोगे तो जो ये 72 केल्विन है ये एक हाई टेम्परेचर है एज कंपेयर टू 4.2 केल्विन। इसीलिए इन सुपरकंडक्टर्स को हम हाई टेम्परेचर सुपरकंडक्टर कहते हैं। और अभी भी आप देखो 72 केल्विन है, यानी minus one ninety eight. Room temperature हम कितना मानते हैं? 27 डिग्री सेंटीग्रेड। तो still we are very far from this value minus one ninety eight.
और हम रूम टेम्परेचर कहते हैं 27 डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन फिर भी यहाँ पर जब आप कंपैरिजन करते हो तो यहाँ पर आप इस टेम्परेचर को हायर पाते हो। सो इसको हमने नाम दे दिया है हाई टेम्परेचर superconductors. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब, अब लिखें इसके बारे में। The theory started from, the theory started from free energy expression. The theory started from free energy expression. Well, एक और कंसेप्ट यहाँ पर आ गया हमारे सामने, फ्री एनर्जी। देखो ऐसा है कि जब थर्मोडायनेमिक्स को पढ़ते हैं तो थर्मोडायनेमिक्स को पढ़ने दौरान हम कुछ बहुत ही बेसिक सी चीजें सीखते हैं। एक चीज आपने वहाँ पर सीखी होगी जिसको कि नाम दिया जाता है थर्मोडायनेमिक पोटेंशियल। एक वर्ड आता है वहाँ पर, थर्मोडायनेमिक पोटेंशियल। अच्छा, थर्मोडायनेमिक पोटेंशियल में कौन-कौन सी क्वांटिटी आती है? पहला इंटरनल एनर्जी आता है, दूसरा उसमें आता है हेल्महोल्ट्ज एनर्जी आती है, उसके बाद फिर वहाँ पर इंथैल्पी आती है, उसके बाद इसके अंदर गिब्स एनर्जी आती है। तो दिस इज इंटरनल एनर्जी, इसे कहते हैं हेल्महोल्ट्ज एनर्जी, इसे कहते हैं इंथैल्पी, और इसका नाम होता है गिब्स एनर्जी। गिब्स एनर्जी ये बताते क्या हैं, इनको हम थर्मोडायनेमिकल पोटेंशियल क्यों कहते हैं, तो उसको जल्दी समझ लो। जितनी भी तरह की केमिकल रिएक्शंस होती हैं इस दुनिया में, जो भी, जो भी केमिकल रिएक्शंस हैं, उन सभी केमिकल रिएक्शंस के होने और ना होने को हम थर्मोडायनेमिक के प्रिंसिपल के आधार पर समझा सकते हैं, कोई भी केमिकल रिएक्शन हो। यहाँ तक कि अगर हम दो कलर, एक येलो कलर ले लो, एक रेड कलर ले लो, उन दोनों को मिलाओ और उनके मिलने के बाद कोई नया कलर बन रहा है, तो इस नए कलर बनने की केमिस्ट्री को भी हम थर्मोडायनेमिक्स के प्रिंसिपल से समझा सकते हैं। बालों में रंग करते हैं, डाई लगाते हैं, डाई को 15 मिनट छोड़ देते हैं, तो किस तरह से डाई के मॉलिक्यूल, बालों, बाल क्या है, बाल प्रोटीन होते हैं, जो बाल होते हैं वो प्रोटीन मॉलिक्यूल, मतलब प्रोटीन मॉलिक्यूल से मिलकर बने होते हैं। तो जैसे ही वो प्रोटीन सरफेस पर वो डाई इंटरेक्ट करती है तो वो डाई प्रोटीन के साथ एक रिएक्शन करती है, उस रिएक्शन को भी हम केमिकल रिएक्शन से समझा सकते हैं। जितनी भी तरह के केमिकल रिएक्शन है जो हमारे ह्यूमन बॉडी में चल रही हैं, जो बाहर चल रही हैं, उन सबके लिए थर्मोडायनेमिक्स पर्याप्त है। और जैसे आपने पढ़ा है कि, अ, जैसे कोई पहाड़ की चोटी है, तो पहाड़ की चोटी पर यहाँ अगर हम बॉल रख दें तो बॉल इस ढाल को फॉलो करते हुए नीचे क्यों लुढ़कती है? आखिर इसको लुढ़कने के लिए कौन मोटिवेट कर रहा है? तो मैकेनिक्स में थ्योरी कहती है कि इस टिप पॉइंट पर उसकी पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है और जब यहाँ पर वैली में आ जाएगा तो यहाँ उसकी पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम हो जाएगी। तो जो पोटेंशियल एनर्जी का चेंज है वो हमेशा मैक्सिमम से मिनिमम की तरफ़ होता है। इसीलिए इस बॉल को आप छोड़ दीजिए, अपने आप इसके ऊपर एक फोर्स काम करेगा जिससे ये बॉल उड़कती हुई नीचे आएगी। तो इसको हम कैसे दिखाते हैं? F is equal to negative gradient of potential energy, ये आपने पढ़ा होगा। Force is the negative gradient of potential energy. So अगर आपके पास पोटेंशियल है तो आप उस पोटेंशियल से इसको कैलकुलेट कर सकते हो। और इसी तरह और जो पोटेंशियल एनर्जी होता है उसको क्या करते हो, जो वर्क डन करते हो वही पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होता है। तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है? एफ इंटू डी एक्स, ये सब जानते हैं। निगेटिव साइन क्या दिखा रहा है यहाँ पर? निगेटिव साइन दिखा रहा है कि हम ऊँची जगह से, चढ़ाई से ढाल की तरफ़ आएँगे, ना कि नीचे से ऊपर की तरफ़ जाएँगे। तो इस बिहेवियर को निगेटिव साइन शो करता है। तो यहाँ आप देख रहे हो किसी भी तरह का जो फोर्स डेवलप होता है जो कि एक तरह के मोशन को रिप्रेजेंट करता है, फोर्स है तो हाँ मोशन होगा, डायनेमिज्म होगा। तो किसी भी तरह का जो फोर्स होता है, ये जो मोशन होता है, वो किसी पोटेंशियल एनर्जी के चेंज को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर हमने कहा हमारे पास मान लो एक एलिमेंट है ओ, दूसरा एलिमेंट है पी, इन दोनों के मिलने से एक एलिमेंट क्यू बनेगा और बिल्कुल निश्चित रूप से बनेगा। इसको हम कैसे अश्योर कर सकते हैं? तो उसके लिए हम इस एलिमेंट ओ की केमिकल पोटेंशियल को निकालेंगे, थर्मोडायनेमिकल पोटेंशियल में से कोई ना कोई वैल्यू यहाँ पे दिखाएँगे। अगर मान लो यहाँ जी की वैल्यू दिखाएँ, G is most useful, G को दिखाते हैं, इसके लिए जी को दिखाते हैं जी वन जी टू। अब उसके बाद जो नया एलिमेंट बनेगा जिसको हम प्रिडिक्शन कर रहे हैं, हम उसके जी को भी कैलकुलेट कर लें। जैसे मान लो हमने कहा कार्बन को मिलाया, ऑक्सीजन को मिलाया और हमें कार्बन डाइऑक्साइड मिलना है, तो हम कार्बन डाइऑक्साइड के लिए जी कैलकुलेट कर लें क्योंकि उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला मालूम है। हम कार्बन के लिए ले लें, ऑक्सीजन के लिए ले लें और फिर इनके जी को कैलकुलेट करें, सबका इंडिविजुअल गिब्स एनर्जी कैलकुलेट करें और फिर देखें कि राइट साइड की गिब्स एनर्जी और लेफ्ट साइड की गिब्स एनर्जी में कितना अंतर है। अगर लेफ्ट साइड के, अगर लेफ्ट साइड की गिब्स एनर्जी, देखो ये अगर इनके जो सम है इसको हम कह दें जी ज़ीरो और जी एल कह दें, लेफ्ट साइड की गिब्स एनर्जी, और हमारे पास राइट साइड की गिब्स एनर्जी है। तो अगर राइट साइड की गिब्स एनर्जी में से लेफ्ट साइड की गिब्स एनर्जी घटाएँ और ये वैल्यू निगेटिव आ जाए, समझ रहे हो ना क्या कर रहे हो? राइट साइड की गिब्स एनर्जी में से लेफ्ट साइड की गिब्स एनर्जी को घटा दें और इसको कैलकुलेट करने के लिए हमने सबको कैलकुलेट जोड़ लिया है। अगर ये निगेटिव आ जाए तो इसका मतलब है ये जो घटना होगा ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगी।
जैसे स्पॉन्टेनियस रिएक्शन कोई देखी हो, मेरे ख्याल से अगर कभी लेबोरेटरी में, केमिस्ट्री के लेबोरेटरी में सोडियम एक्सट्रैक्ट बनाया हो, तो वहाँ अगर आप प्योर सोडियम लो और प्योर सोडियम को आप पानी में डालो, जैसे आप प्योर, प्योर सोडियम को पानी में डालते हो, एकदम बहुत मतलब एक विस्फोट जैसा होता है। इतना तेज होता है कि कई बार जो वो बाउल का पानी होता है वो बाहर निकल के चला जाता है। वहाँ कोई और कुछ नहीं होता है, सिर्फ सोडियम और वाटर में जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन है वो मिल करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है, विच इज अ बेस। साथ ही साथ लाइट एनर्जी निकलती है, साउंड एनर्जी निकलती है, तो वहाँ बेस बनता है और गैस निकलती है वहाँ पर, हाइड्रोजन गैस वहाँ पर निकल रही होती है उस रिएक्शन के दौरान। तो सोडियम एक्सट्रैक्ट बनाते हो तो पूरी घटना कैसे स्पॉन्टेनियस, कुछ नहीं करना है तुमको, अपने आप वहाँ धमाके होने शुरू हो जाएँगे। या कभी चूना देखा हो, अगर क-, जो, जो कच्चा चूना होता है जो पहले पुताई में इस्तेमाल होता था घरों में, खैर अब तो प्रचलन में नहीं है, तो अगर चूने पे आप पानी डालो तो चूने में से धुआँ निकलने लगता है। कारण क्या है? उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड गैस स्पॉन्टेनियस तरीके से निकलती है। तो कुछ रिएक्शंस ऐसी होती हैं जो कि आपने जैसे ए और बी को मिलाया, आपने कुछ नहीं किया, इमीडिएटली उसके अंदर रिएक्शन होना शुरू हो गई, सी बन गया। तो फिजिकली इसको कैसे समझाएँगे? फिजिकली इसको गिब्स समझाते हैं कि अगर आप लेफ्ट साइड और राइट साइड के गिब्स एनर्जी का डिफरेंस देखोगे तो आप पता जान लोगे कि ये स्पॉन्टेनियस होगा या नहीं। कई बार क्या होता है, आप ए बी को मिलाते हो, फिर उसको बर्नर पे रख देते हो। केमिस्ट्री लैब में आपने टेस्ट ट्यूब में ए और बी कोई एलिमेंट मिलाए, फिर उसको आपने बर्नर पर रख दिया। अब धीरे धीरे टेस्ट ट्यूब को गर्म कर रहे हो। जब आप टेस्ट ट्यूब को गर्म कर रहे हो तो आप देखते हो टेस्ट ट्यूब के अंदर कुछ कलर बदलने शुरू होते हैं, कुछ नए नए रंग आने शुरू होते हैं, तो आप कहते हो अब केमिकल रिएक्शन यहाँ शुरू हुआ है। तो वो घटना स्पॉन्टेनियस नहीं है, उसको आप और हीट दे करके परफॉर्म करा रहे हो। तो वहाँ क्या हो रहा होगा, वहाँ जो प्रोडक्ट और जो रिएक्टेंट है उनकी गिब्स एनर्जी का डिफरेंस जब लोगे तो वो माइनस की जगह प्लस वैल्यू आएगी। तो अगर प्लस वैल्यू आ रही है इसका मतलब you have to do efforts, आपको बाहर से एफर्ट करने पड़ेंगे। निगेटिव वैल्यू आ रही है तो उसका मतलब है वहाँ पर आपको स्पॉन्टेनियस वो चीजें मिल जाएँगी एट कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेशर। बहुत सारे स्पेसिफिकेशन इसके पीछे होता है, हम लोग वहाँ उतनी डिटेल में नहीं जा रहे हैं, हम आपको सिर्फ फिजिक्स बता रहे हैं, एक सेंस आप डेवलप कर लो अपने दिमाग में क्या मतलब है। जिस तरह से गिब्स एनर्जी हमें बताती है कि कोई सिस्टम कैसे रिएक्ट करेगा सराउंडिंग में, वैसे जो हेल्महोल्ट्ज एनर्जी होती है जिसको एफ कह रहे हैं, ये हमें बताता है कि कोई सिस्टम सराउंडिंग में कैसे एग्जिस्ट करेगा। जैसे आपने कोई सिस्टम लिया, जैसे आप इसे मान लो लोहा लिया, लोहा है, लोहे को हमने रखा, ड्राई एयर है, धूप है, हमेशा कभी नमी नहीं रहती, तो लोहे में जंग नहीं लगेगा क्योंकि वहाँ पर नमी नहीं है, मॉइस्चर नहीं है, तो, तो लोहा जो फेरस या फेरिक ऑक्साइड बनाता है वो नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर हवा में नमी है, मॉइस्चर है, तो ये जो आयरन है ये रिएक्शन करेगा, फेरस या फेरिक ऑक्साइड बनाएगा, तो हम फिर धीरे धीरे नष्ट हो जाएगा जंग लगने से। तो हमारा जो ये लोहा है ये सराउंडिंग में सरवाइव कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, इस चीज को बताने वाला जो फैक्टर होता है वो होती है Helmholtz free energy. Helmholtz energy, Helmholtz free energy कहते हैं। फ्री एनर्जी कहने के भी अपने कारण है उसमें, because it is the energy associated with this system which is available for doing work, ऐसे इसकी टर्मिनोलॉजी होती है। तो अभी आप वो, अब खैर वो चीज़ तो आपको थर्मोडायनेमिक्स में डिटेल में पढ़नी चाहिए, और अभी नहीं पढ़ा है तो आप जाके पढ़िएगा उसको, अभी समय है आप लोग के पास। तो हम लोग यहाँ पर जब थ्योरी बात करते हैं superconductivity के लिए, तो सुपर कंडक्टर कैसे बने, बन करके वो कैसे एग्जिस्टेंस में है, इसको समझने के लिए लैंडाउ और गाइजनबर्ग, गाइजनबर्ग ने जो फ्री एनर्जी का चुनाव किया वो हेल्महोल्ट्ज फ्री एनर्जी थी। तो उन्होंने हेल्महोल्ट्ज फ्री एनर्जी का एक्सप्रेशन निकाला superconductivity के लिए। तो यहाँ पे लिखिए, the theory started from the free energy expression, the theory started from free energy expression for the second order phase transition, free energy expression for the second order phase transition. अब मैं आपके लिए एक मैथमेटिकल इक्वेशन लिखूँगा, और ये जो पूरी मैथमेटिकल इक्वेशन है ये कैसे डिराइव हुई, ये पूरी तरह से गाइजनबर्ग, Ginzburg और लैंडाउ का टैलेंट था। It was the sheer talent of these two physicist. आप सोचो इस समय, आप एक फिर से मैं आपको हिस्टोरिकली कुछ चीजें बता रहा हूँ कि जिस समय इतना कोल्ड वॉर चल रहा था, इतनी ज़्यादा खिलाफत थी रसिया में अमेरिकन चीज़ों की, अमेरिका में रशियन चीज़ों की, उस दौरान भी रसिया के कुछ लोगों को, नो-, कई लोगों को नोबेल दिए गए। हालाँकि नोबेल देने वाली संस्था अमेरिकन नहीं, वो यूरोपियन है, तो टेक्निकली यूरोपियंस जो होते हैं वो रशियन से भी, अ, कोई उनका कोई, अ, अदावत नहीं है और अमेरिकन से भी कोई अदावत नहीं है। लेकिन ये तो थ्योरेटिकल बात हो गई, पर प्रैक्टिकली ऐसा होता है कि जो यूरोपियन हैं वो अमेरिकन से इन्फ्लुएंस रहते हैं, क्योंकि उनके वहाँ पर कुछ ज़्यादा स्वार्थ सिद्धि होती है। लेकिन फिर भी इतना बेहतरीन काम कर रहे थे रशियन कि वो जो यूरोपियन संस्था है जो नोबेल बांटती है, स्वीडिश एकेडमी, उसको मजबूरी में लोगों को नोबेल देना पड़ा। तो जो लैंडाउ थे उनको तो 1970 उत्तर में ही नोबेल मिल गया था। He was very young at that time, young mean he was in forties और फिफ्टीज के बीच में थे, 45-50 के बीच में थे। जो Ginzburg थे इनको नोबेल बहुत बाद में मिला था। When he was, I think he was in 99 years, मतलब बिल्कुल अपने जीवन के सेंचुरी के पास थे, तब Ginzburg को नोबेल दिया गया और वो शायद 2008 या 10 में दिया गया था। मैं थोड़ा सा आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग के पास नोबेल के कुछ टॉपिक हैं और शायद superconductivity जुड़ा हुआ कोई टॉपिक किसी के पास हो तो जरा देख लीजिएगा। उसमें ये लेंजबर्ग, Ginzburg और Landau का टॉपिक तो नहीं है, मेरे ख्याल से दिया नहीं गया, लेकिन इनकेस अगर आपके पास है तो आप देख लीजिएगा। हाँ, टॉपिक की बात आई तो मैं थोड़ा सा डिटैच हो गया क्योंकि कुछ ऑफिशियल मीटिंग्स भी थी और कुछ हमारे भी कारण थे। सैटरडे को हम नहीं ले पाए आपका जो असाइनमेंट था, जो हमने बताया था आपको कि आप लोग प्रेजेंटेशन दीजिएगा। एक काम आप कर सकते हैं, जो भी आपने काम किया है अभी तक उस काम को आप मुझे मेल कर दीजिए। Dean dot P H U I at the rate S R M U dot A C dot in पर आप मुझे मेल कर दीजिए, ताकि हम वो काम, वो जो आपकी स्लाइडें हैं वो देख लेंगे। तो जो भी बनाई हो, दो तीन स्लाइडें जो भी बनाई हैं, उन स्लाइडों को आप भेज दो। अग, उसमें जो भी फीडबैक होगा वो हम आगे आने वाली क्लासेस में आप लोग को बता देंगे। इंडिविजुअली भी मेल कर देंगे, जो भी मेल पे आप भेजोगे उस पर जो भी सजेशन होगा मेल कर देंगे। और वैसे भी क्लास में कोई बात करनी होगी तो डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो आप मुझे भेज देना वो जो पीपीटी है। समय जैसे समय मिलता जाएगा धीरे धीरे वैसे वैसे हम उसको आपके सामने डिस्कस करते रहेंगे। सो, अभी हम आपके सामने एक मैथमेटिकल इक्वेशन लिख रहे हैं which was uh, derived by Landau and Ginzburg, and this is the main master equation for this theory. तो जैसे F है, F is the Helmholtz free energy, तो इसमें एक फंक्शन था Fn, it is the neutral normal, एक जो नॉर्मल मटेरियल होता है, जैसे जैसे कि मरकरी को लो तो मरकरी जब सुपर कंडक्टर नहीं बना, नॉर्मल स्टेट में है, तो उसका जो फ्री एनर्जी का फॉर्मूला है ये वो होता है। उसके बाद अगला होता है अल्फा साई स्क्वायर, उसके बाद फिर दो दूसरा टर्म होता है वो होता है beta by two mod psi की power four, then plus two M, अब यहाँ पर हम लगा दे ब्रैकेट, ओके क्या होगा, आई एच क्रॉस डेल, ये del Laplacian operator minus two time E A, अब इनके बारे में बताएंगे सब क्या क्या है, and mod psi square plus B square upon two mu naught. Okay, now this is the complete equation, this was the complete equation जो कि इस phenomenological theory के लिए डिराइव की गई थी। अब जरा यहाँ पर देखें, इस जगह पर ये तो हो गया, ये तो हो गया नॉर्मल स्टेट के लिए, तो ये हमारा नॉर्मल स्टेट का है। ये जो दो हैं, ये, ये इसको हम नाम देते हैं फेनोमेनो, फेनोमेनोलॉजिकल constants. Alpha और बीटा जो होते हैं वो phenomenological कांस्टेंट या कांस्टेंट तो नहीं कहना चाहिए, पैरामीटर से, मतलब इनकी वैल्यू हम चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये phenomenological कांस्टेंट या पैरामीटर पर डिपेंड कर रहे हैं। अब यहाँ पर जो ये टर्म है, this is called the term of effective mass. We will discuss this in the solid state. This is the term of effective mass. इसमें भी खास तौर पे जो ए है, A is, A is vector potential, vector potential term होता है। एंड this, ये बीटा है, देखो ये है beta, this is beta, this is alpha and this is B, this is B, B is the magnetic field. तो मैग्नेटिक फील्ड हो गया, this is the magnetic field जो डेवलप हो रहा है, और mu naught is as you know the permeability of free space. यहाँ पर जो आपके पास साई है, जो आप यहाँ पर साई इस्तेमाल कर रहे हो, psi is a kind of, आप कह सकते हो कि ये अरे कहाँ गया हमारे यहाँ, psi is the, this is a parameter जो कि टेम्परेचर से जुड़ा हुआ है, टेम्परेचर डिपेंडेंट पैरामीटर होता है। साई सिंबल, भले यहाँ साई आप देख रहे हो तो सिंबल ये वेव फंक्शन का है, but it is not the wave function, it is a parameter of temperature. तो ये पूरी इक्वेशन उन लोगों ने डिराइव की थी, लैंडाउ ने with the help of Ginzburg. अब इसका डेरिवेशन जो है वो एक, ये जानते हो डेरिवेशन सबसे खास बात क्या है कि ये डेरिवेशन कभी हुआ ही नहीं, ये, ये इक्वेशन डेरिवेशन से नहीं बनी है, ये इक्वेशंस, इंट्यूशन से बनी है। इंट्यूशन इन सेंस कि जैसे आप कोई इफेक्ट देखो और आपको ग्राफ मिले तो ग्राफ में आप सोचो कि ग्राफ बढ़ रहा है तो it should be of linear nature, तो आपने अपने क्वेश्चन में लीनियर टर्म डाल दिया। फिर आपने देखा ये ग्राफ जो है यहाँ से एकदम से डीपली घटता है, तो आपने कहा इस तरह का बिहेवियर तो एक्सपोनेंशियल की वजह से होता है, तो आपने अपने फॉर्मूले में एक्सपोनेंशियल टर्म डाल दिया। तो इस तरह से आपने अलग-अलग व्यवहार देखे और उन सारे व्यवहारों को, अ, जोड़ते हुए आपने कुछ मैथमेटिकल फॉर्मूले, मैथमेटिकल रिलेशंस बनाए और उनको सबको जोड़ते चले गए। तो ये एक तरह का प्लग इन किस्म की इक्वेशन है। ऐसा नहीं कि हमने कोई फर्स्ट प्रिंसिपल से लिया और उसको डिराइव करते चले गए और आखिर में रिजल्ट आया, ऐसा नहीं है। ये, ये उन, उन, उन फिजिसिस्ट की इंट्यूशन था कि कैसे वो व्यवहार को देखते थे superconductivity के एक्सपेरिमेंट्स को, और फिर उन एक्सपेरिमेंट्स को जस्टिफाई करता हुआ कौन सा मैथमेटिकल टर्म लगना चाहिए, उसको वो डालते थे। तो इस तरह से उस समय तक जितने प्रयोग हुए थे, उन सारे प्रयोगों को जस्टिफाई करते हुए ये कुछ तरह, कुछ टर्म्स उन्होंने इकट्ठा करके एक पूरी इक्वेशन बनाई थी। दिस वाज मतलब ये अपने समय की बहुत बेहतरीन इक्वेशन, इवन आज भी इसको लोग इस्तेमाल करते हैं। अगेन वही बात है कि इसमें जिस तरह का फिजिक्स इन्वॉल्व होती है वो थोड़ा सा ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड है। इसके कंपैरिजन में अगर बीसीएस थ्योरी पढ़ते हो तो वो बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि वो माइक्रोस्कोपिक लेवल पे जाती है, उसमें आप श्रोडिंगर इक्वेशन सॉल्व करते हो तो इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हो। अब इक्वेशन को सॉल्व कोई भी कर सकता है, तो वो थ्योरी पॉसिबल किस्म की थ्योरी लगती है, है ना। वो थ्योरी ऐसी लगती है कि हाँ ये थ्योरी पॉसिबल है, इसको हम भी डिराइव कर सकते हैं, हम भी हम भी यहाँ पर श्रोडिंगर इक्वेशन को सॉल्व करके इस तरह के फॉर्मूले निकाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ कह देते हैं कि भाई ये इक्वेशन तो लैंडाउ के दिमाग की उपज थी। अब जो दिमाग की बात आ गई तो, तो आप हाथ पैर फूल गए हमारे कि भाई अब वो दिमाग की उपज है तो अब दिमाग उस तरह कहाँ से लाएं। यही स्थिति आइंस्टीन के साथ भी थी। आइंस्टीन ने भी अपने अपने जब आगे डिराइव करते हैं जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, उसमें कई चीजें वो अपनी इंट्यूशन के बेस पर लगाते हैं। अब वही है ना कि इतना तेज दिमाग था उनके पास कि उनका तुक्का, मतलब इंट्यूशन एक तरह से कह लो तुक्का हो गया, इंटेलिजेंट गेस। आप अगर एग्जाम में जाते हो, आप गेस लगाते हो तो आपको उसके नुकसान और फायदे मिलते हैं, लेकिन ये वैज्ञानिक है, ये भी अपने हिसाब से एक इंट्यूशन, इंटेलिजेंट गेस लगाते हैं। अब यही है कि वो दिमाग इतना उनका तेज है, उनकी सोचने की क्षमता इतनी अच्छी है कि उनका गेस भी ऐसा होता है कि जो एक्सपेरिमेंट से भी नहीं दिखता उसको भी वो गेस कर ले जाते हैं। तो ये तो पूरी तरह से एक अलग स्तर की बात हो गई। तो हम इस इक्वेशन को अपना शुरुआती बिंदु मान करके इसके आगे से अपनी बात शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे, ये पूरा लिख लिया है, इसमें ये सारे टर्म की वैल्यू भी आप अलग अलग लिख लीजिएगा। इसमें अलग, इसमें लिखें कि in above equation, in above equation different parameters, in above equation different parameters can be adjusted, can be adjusted in order, in order to minimize, in order to minimize the free energy, in order to minimize the free energy by using appropriate approximations, by using appropriate approximations Ginzburg and Landau, Landau कहते हैं, Ginzburg and Landau derived and Landau derived a simple derived a simple linear relation, a simple linear homogeneous relation that may written that may written as follows. Minus 2e a और ये हो जाएगा स्क्वायर साई बराबर ज़ीरो, और इसी को हम फाइनल जीएल इक्वेशन कहते हैं। तो वो जो इक्वेशन मास्टर इक्वेशन थी, उस इक्वेशन में सुपर कंडक्टर्स के लिए कुछ अप्रॉक्सीमेशन के साथ Ginzburg और Landau एक इक्वेशन डिराइव कर ले जाते हैं। अब अगर हम यहाँ पर माने for homogeneous, for homogeneous what condition, A is homogeneous condition of superconductors. For homogeneous condition of superconductors, A is 0. Uh, even A नहीं 0 होगा. For homogeneous equation, A is 0. Uh, uh, ऐसे लिखें, the third, third term of above equation tends to 0. 0 ना कहना सही रहेगा, neglected. होमोजीनियस सुपरकंडक्टर्स, जिसमें हम ये मानते हैं कि हमने प्योरिटी रखी है या हमने उसमें इम्प्योरिटी को नहीं ऐड किया है। इसे कोई मटेरियल लेते हैं उसको हम मिक्स भी करते हैं तो भी जितने अनुपात में हम एलिमेंट जोड़ रहे हैं सिर्फ उतने अनुपात में रहे, उसमें कोई एडिशनल इम्प्योरिटी ना आए। तो this is called a homogeneous condition. तो उस तरह की अगर कंडीशन है तो हमारे पास जो इससे थर्ड टर्म है हमारे पास, ये थर्ड टर्म यहाँ से जीरो हो सकता है। इवन एक चीज़ और है, इसमें मैंने एक कहाँ था, इसके अंदर एक साई और आएगा, कहाँ गया ये, ये ऐसा होगा alpha psi beta mod psi square into psi plus this, ये है पूरा एक्सप्रेशन। तो ये हो गया। So this, uh, gives, this gives alpha psi plus beta psi square psi is equal to zero. तो ये धीरे-धीरे हमारी इक्वेशन एक और सिंप्लीफाई फॉर्म में कन्वर्ट हो गई। तो सबसे पहले ऊपर हमने एफ का फॉर्मूला देखा, <clears throat> फिर वहां पर एफ को मिनिमाइज करने के लिए कुछ अप्रॉक्सीमेशंस माने। तो Ginzburg ने Landau ने <clears throat> जब वो अप्रोक्सीमेशंस माने तो उनके पास एक और सिंपल इक्वेशन आ गई। इसको हम, जिसको नाम, इसको हम जीएल इक्वेशन कहते हैं। जीएल इक्वेशन में हमने अपने केस को और स्पेसिफाई कर दिया होमोजीनियस मटेरियल्स के लिए होमोजीनियस सुपर कंडक्टर के लिए। तो होमोजीनियस सुपर कंडक्टर्स के लिए अगर इसको स्पेसिफाई कर दोगे तो इसमें से थर्ड टर्म भी गायब हो जाएगा और सीधे तौर पे हमारे पास दो टर्म बचेंगे। अगर इस इक्वेशन को सॉल्व करें तो हम पाते हैं कि पहला तो साई बराबर ज़ीरो हो जाएगा। साई बराबर ज़ीरो रखोगे तो यहाँ भी ज़ीरो रखोगे, यहाँ ज़ीरो रखोगे तो पूरी इक्वेशन में लेफ़्ट साइड और राइट साइड ज़ीरो हो जाएगा। तो इस इक्वेशन में जो साई इक्वल टू ज़ीरो है, ये तो ऑब्वियस सा सोल्यूशन है। तो जो ऑब्वियस से सोल्यूशन होते हैं, उनको हम नाम क्या देते हैं? ट्राइबल सॉल्यूशंस तो हमारे पास ये हो गया ट्राइबल सोल्यूशन लेकिन उसके अलावा और भी अगर हम इक्वेशन निकालना चाहें तो हमारे पास कुछ कंडीशंस हैं। पहला है पहला है कि टेम्परेचर ग्रेटर देन टीसी मतलब किसी सब्सटेंस का टेम्परेचर उसके क्रिटिकल टेम्परेचर से ज़्यादा है। अगर ऐसा है तो हमारा मटेरियल कैसा होगा? नॉर्मल स्टेट में होगा। लेकिन दूसरी कंडीशन क्या है? अगर टेम्परेचर लेस देन टीसी हो जाए तो हमारा मटेरियल कैसा हो जाएगा? सुपर कंडक्टिंग स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो नॉर्मल स्टेट में मटेरियल है, ये सुपर कंडक्टिंग स्टेट में मटेरियल है, इसको कौन कंट्रोल कर रहा है? इसको कंट्रोल करने वाला फैक्टर है ये हमारे पास टेम्परेचर। अब हम इस फॉर्मूले को और रिडिफाइन करते हैं तो इसको हम लिख सकते हैं ऑल्सो, इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ऑल्सो अल्फा साई प्लस, ऐसे लिखें, also alpha psi is equal to minus beta psi square psi, psi psi cancel हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा, this is minus beta upon, नहीं उल्टा कर दिया और इसको उधर जाएगा ना तो इसको तो देंगे अल्फा बाई बीटा माइनस, तो ये हो गया मॉड साई स्क्वायर। अब देखो ये हो गया, यहाँ पर जो हमारे पास साई स्टार है माइनस अल्फा बाई बीटा है। अब यहाँ पर अल्फा को हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं? Also alpha is equal to alpha naught T minus T C. ये एक लीनियर एक्सप्रेशन को टेलर एक्सपेंशन कहते हैं। आपने टेलर एक्सपेंशन मेथड से आपने ये कैलकुलेट कर लिया कि एक कोई, जैसे एक टेलर एक्सप्रेशन में एक ओरिजिन लेते हैं ना, ओरिजिन पॉइंट, जैसे एक्स नॉट लेते हैं तो एक्स माइनस एक्स नॉट, फिर आ, आपके पास होता है one upon factorial two x minus x naught को होल स्क्वायर, फिर one upon factorial three x minus x naught का होल क्यूब। उस तरह से आपने टीसी को अपना रेफरेंस पॉइंट ले लिया है। तो उसका टेलर एक्सपेंशन करेंगे, लेकिन हम हायर ऑर्डर पे नहीं जा रहे हैं, हम सिर्फ पहले लीनियर ऑर्डर को रख रहे हैं।
तो अगर हम इसको यूज़ करें तो इसका मतलब है कि मॉड साई स्क्वायर जो है, ये हो जाएगा minus time alpha T minus T C upon beta. अब इसकी खास बात देखो। खास बात ये है कि ये जो फैक्टर था जो कि टेम्परेचर पे डिपेंडेंट था तो दिख रहा है साई जो है वो टी पे डिपेंड कर रहा है अल्फ़ा बीटा पैरामीटर है हमारे मटेरियल के। तो अगर टी की वैल्यू टी की वैल्यू लेस देन टीसी होगी, देखो यहाँ पर, अगर टी की वैल्यू टीसी से कम होगी तो जो पूरा टर्म है कैसा होगा? निगेटिव होगा, है ना? अगर टी की वैल्यू टीसी से कम है तो पूरा टर्म निगेटिव होगा। तो ये टर्म भी निगेटिव है और बाहर भी निगेटिव साइन है तो निगेटिव निगेटिव मल्टीप्लाई होकर के क्या आ जाएगा? एक पॉजिटिव टर्म आ जाएगा। इस लॉजिक को समझ रहे हो ना? ये जो रिलेशन हमने लिखा, निकाला है, ये जो रिलेशन यहाँ लिखा था, इसमें अल्फ़ा का टेलर एक्सपेंशन रख दो। तो टेलर एक्सपेंशन रखोगे तो हमारे पास टर्म आएगा टी माइनस टी सी तो जैसे T minus T C term आएगा और अगर आपका टेम्परेचर क्रिटिकल टेम्परेचर से कम है, यानी कि हम मटेरियल को सुपर कंडक्टिंग स्टेट में बता रहे हैं, उस समय ये पूरा टर्म हमारा नेगेटिव होगा और ये नेगेटिव इस बाहर के नेगेटिव साइन से मिल करके पॉजिटिव हो जाएगा। तो आपके पास मॉड साई स्क्वायर आ जाएगा एक पॉजिटिव वैल्यू और अगर मॉड साई स्क्वायर पॉजिटिव है तो साई बराबर क्या हो जाएगा? आप उस पॉजिटिव वैल्यू का अंडर रूट ले लोगे you will get a value तो हमारे पास साई की एक वैल्यू आ जाएगी। तो साई जो सोल्यूशन है, उसकी एक वैल्यू आ जाएगी। ये वैल्यू क्या दिखाएगी? ये जो वैल्यू होगी, वो सुपर कंडक्टिंग स्टेट की प्रॉपर्टीज़ को दिखाएगी। तो साई की हमारे पास एक फाइनाइट पॉजिटिव वैल्यू मिल जाएगी। लेकिन अगर आपने कंडीशन क्या रखा? आपने कंडीशन रखा कि T is more than T C तो ऐसी स्थिति में साई स्क्वायर जो है वो हो जाएगा minus alpha naught T minus T C बटे बीटा। अगर ये वैल्यू पॉजिटिव ले ली, आपने टी को टी सी से ज़्यादा ले लिया तो इस निगेटिव साइन की वजह से ये पूरा राइट साइड निगेटिव रहेगा। तो जब आप इसका स्क्वायर लोगे तो निगेटिव का क्या आ जाएगा? एक इमेजिनरी नंबर आ जाएगा। और इमेजिनरी नंबर होने का मतलब है कि वो फ़िज़िकल सोल्यूशन पॉसिबल नहीं है। फिजिक्स में इमेजिनरी नंबर का कोई मतलब नहीं होता। हमारे लिए कोई फ़ंक्शन ऐसे वेलोसिटी थ्री आई किलोमीटर प्रति सेकंड है, इसका कोई मतलब नहीं है। तो इस समय हमारे पास जो सोल्यूशन होगा वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो इस मतलब अब इस लॉजिक को समझो। ये लॉजिक ये था कि जो हमने अपनी इक्वेशन बनाई थी एफ़ वाली, जिससे लेकर के हम चले थे, क्या वो हमारी इक्वेशन superconductivity को एक्सप्लेन कर रही है? तो हम कहेंगे हाँ वो superconductivity को एक्सप्लेन कर रही है। कैसे पता? क्योंकि जब तक टी जब लेस टीसी होगा, यानी मटेरियल सुपर कंडक्टर बन गया है, उसी समय आपके पास साई का सोल्यूशन आएगा, साई का एक पॉजिटिव फाइनाइट सोल्यूशन आएगा। अगर आपने टी को टीसी से ज़्यादा रखा, यानी आप नॉर्मल मटेरियल की बात कर रहे हैं, उस समय साई की वैल्यू इमेजिनरी आ जाएगी, जो कि फिजिकली किसी काम की नहीं है। तो ये एक ऐसी सिचुएशन है, एक ऐसा कंडीशन है, ठीक है, ये एक ऐसी सिचुएशन है, एक ऐसी कंडीशन है जहाँ हमने एक ऐसी इक्वेशन को डिराइव किया जो दिख रहा है मैथमेटिकली कि वो T less than T C condition को ही फुलफिल कर रहा है। सो, यही मतलब अब इसके बाद से तो ये थ्योरी और आगे बढ़ जाती है। फिर ये होता है कि कितनी क्या दिखा रहा है, कैसे दिखा रहा है, कौन कौन सी प्रॉपर्टी इसके साथ वेरीफाई की जा सकती है। तो अभी अंडर ग्रेजुएट लेवल पर जो आप पढ़ रहे हैं उस समय मेरे ख्याल से सिर्फ इतना ही बताना आप लोगों के लिए सही रहेगा कि there exist an alternate theory for BCS theory, और ये थ्योरी जो थी वो हायर टेम्परेचर superconductors के लिए भी वैलिड थी, लोअर टेम्परेचर सुपर कंडक्टर के लिए भी वैलिड थी। अगर इसमें कुछ अप्रोक्सीमेशन कर देते थे लोग तो superconductivity के लिए बिलोंग करती थी, नहीं तो ये हायर टेम्परेचर के लिए, हायर टेम्परेचर सुपर कंडक्टर के लिए बिलोंग करती थी। तो आज की डेट में हमारे सामने एक चैलेंज है। आज की डेट में हमारे पास कोई ऐसी बिल्कुल पुख्ता थ्योरी नहीं है जो हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर्स को बिल्कुल सही सही एक्सप्लेन कर सके। तो ये जो बीस, जो ये जीएल इक्वेशन है, ये आज की डेट में सबकी फेवरेट इक्वेशन है। जैसे उन दो लोगों की बुद्धि काम करी, दोनों नोबेल लॉरेट रहे हैं, तो जिस तरह से उनकी बुद्धि काम करी, उन्होंने अपनी इक्वेशन को इस तरह से जोड़ा तोड़ा कि एक फाइनली एक ऐसी इक्वेशन को डिराइव कर ले गए जो कि क्रिटिकल टेम्परेचर के साथ अपनी सेंसिटिविटी दिखा रही है, सोल्यूशन देती है या नहीं देती है। उस तरह से लोग आज की डेट में इसी तरह की इक्वेशन बना रहे हैं, उसमें बहुत सारे टर्म्स ऐड कर रहे हैं, बहुत सारे टर्म ऐड करते हैं, माइनस करते हैं, घटाते हैं, जोड़ते हैं, इसको वायरल कोफिशिएंट्स कहते हैं। और इन सबको जोड़ घटा करके वो इसी मकसद के लिए मोटिवेट है कि किसी तरह से उनके हाथ एक ऐसी थ्योरी लग जाए जिससे हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर और लो टेम्परेचर सुपर कंडक्टर दोनों को ही हम ठीक ठीक कर ले जाएँ। अब एक सवाल आता है कि ये थ्योरी इतनी, इतनी प्रचलित क्यों नहीं है, इतना ज़्यादा इसके ऊपर बात क्यों नहीं की जाती, किताबों में इतनी लिखी क्यों नहीं जाती? उसका कारण यही है कि एक तो ये एक्सियोमेटिक नेचर की है, एक्सियम मान लो, ये मान लो, वो एक्सियोमेटिक नेचर की है। इसमें हम कुछ चीज़ें एक्सियम मानते हैं। एक्सियम मतलब समझ रहे हो ना कि मान लो कि ये सच है, जैसे मान लो कि इलेक्ट्रॉन एक पार्टिकल है, या मान लो कि इलेक्ट्रॉन एक वेव है। तो इस तरह के एक्सियोमेटिक नेचर होने की वजह से भी इसको थोड़ा सा लोग अवॉइड करते हैं। इतना ज़्यादा मानना दानना पड़ता है कि शुड नॉट बी, सबके गले नहीं उतरती ये चीज़ें।
मैथमेटिकली है ये। तो this is this is all about the phenomenological theory. तो यहाँ पर लिख दीजिए इसके आखिरी में, इन अबव, या फिर मेरे ख्याल से आपको लिखना था तो आपको कहाँ तक लिखना था, जैसे आपने ये लिख दिया था, कहाँ गया ये, ये इक्वेशन लिख दिया, उसके बाद आप लिख देना कि दिस इक्वेशन, ये, ये जो पीडीएफ है, ये जो मैं लिख रहा हूँ, ये पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूँगा, ठीक है। और देखिए रिकॉर्डिंग चल, हाँ रिकॉर्डिंग भी चल रही है, रिकॉर्डिंग चल रही है तो ये जो रिकॉर्डिंग होगी वो भी हम आपको शेयर कर देंगे। मेरे ख्याल से सभी लोग जो अपडेट है मैंने, मुझे मिला है, सभी लोग आ गए हैं माई गुरुजी पोर्टल पर। तो आप लोग अगर माई गुरुजी पोर्टल एक्सेस कर पा रहे हो तो उस पर मैं नोट्स भी शेयर कर चुका हूँ और ये वीडियोस वगैरह भी मैंने वहाँ पर शेयर कर दिए हैं, तो और भी जो होंगे भविष्य में वो भी शेयर कर देंगे। और कुछ नोट्स हैं हमने आपको वो वैसे भी भेजे हैं। I am not very sure, मुझे, मुझे बता दीजिएगा कि वो जो पीडीएफ आपको मिली है वो शायद पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, पता नहीं आप में से किसी ने खोला नहीं कि अभी नहीं उन पीडीएफ को जो मैंने ग्रुप पे डाला है ना।
Yes sir.
हाँ
Yes sir. Subject code डाल के ट्राई किया था पर नहीं खुला।
हाँ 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 तो उसका जो पासवर्ड है वो नोट कर लो। कहाँ गया मेरे कलम, एक मिनट। तो वो है P H Y at the rate one two three, यही मेरे ख्याल से सबका है, P H Y at the rate one two three. तो उसमें आपके पास मटेरियल साइंस solid state के जो है वो भी उसी पासवर्ड से ओपन हो जाएँगे, और जो ये वाले हैं ये भी इसी पासवर्ड से ओपन हो जाएँगे, ठीक है। तो कहीं लिख लेना ये पासवर्ड, यही हमेशा रहेगा। उसको एडिट तो मेरे ख्याल से आप लोग नहीं कर सकते, सोर्स फाइल नहीं है आप लोग के पास, कॉपी फाइल है। तो this is the password P H Y at the rate one two three. और शायद भविष्य में भी और भी मेरे पास जितने हैं सबका यही है, क्योंकि ये जिस तरह से हम लोग ने फाइल में रखी है, आगे भेजी है, तो इसमें पासवर्ड प्रोटेक्शन का ऑप्शन था तो वह हम लोग को लगाना पड़ा उसमें। चलो अब हम एक और बात करते हैं। ये हो गया phenomenological theory. तो phenomenological theory के आखिर में आपको ये लिखना है, ये आप लिख लीजिएगा, इसमें ये लिखना है कि, अ, above discussion suggested that, above discussion suggested that the solution for psi the solution for psi may be calculated, the solution for psi may be calculated only when T is less than TC, only when T is less than TC, full stop. In this condition, in this condition we obtained a trivial solution. In this condition we obtained a finite valid solution, a finite valid solution. Whereas, whereas for t greater than Tc, whereas for t greater than Tc, the value of psi becomes imaginary, the value of psi becomes imaginary, which is of no use, which is of no use. So, so the GL equation, so the GL equation is capable, so the GL equation is capable in, in explaining, is capable in explaining the superconducting behavior of the materials. The superconducting behavior of the materials. ठीक है, ये एक हो गया पार्ट phenomenological theory का, superconductors का। अच्छा, एक मुझे superconductors में एक और बात करनी थी और एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है माइजनर इफेक्ट से जुड़ा हुआ। I should discuss this earlier but उस समय स्किप हो गया कि माइजनर इफेक्ट में आप क्या देखते हो। जब हम माइजनर इफेक्ट लिखते हैं तो माइजनर इफेक्ट में आप देखते हो कि जैसे हमारे पास सुपर कंडक्टर था, तो ये जो सर्किल का मतलब है सिलेंडर लिया था। जब माइजनर ने प्रयोग किया था तो उन्होंने इस तरह का एक सिलेंडर लिया था सुपर कंडक्टर का। तो सिलेंडर को रखा था, तो पहले इस सिलेंडर से होकर के सारी मैग्नेटिक लाइन जा रही थी, ठीक है? और जैसे ही आपने इसको सुपर कंडक्टर बनाया, वैसे ही इस मटेरियल से जो सिलेंडर था सुपर कंडक्टर का, इसमें से लाइनें इसको घेर कर इसके बगल से गुजर जाती हैं तो लाइनें सिलेंडर को एक्सपेल आउट कर देती हैं। तो वही डायग्राम हम बनाते हैं कि एक सर्किल बनाया और लाइनों को इस तरह से चारों तरफ़ से गुजार दिया। अच्छा इस पूरे प्रोसेस के दौरान हमारे पास ये है कि आखिर लाइन एक्सपेल क्यों करती है? तो फैक्ट क्या है? रेजिस्टेंस ज़ीरो हो जाता है। अगर हम रेजिस्टेंस को रो से दिखा, रजिस्टर है मतलब अगर हम रजिस्टिविटी को, जो गुण है, अगर हम रजिस्टिविटी को मान लो रो से दिखाते हैं तो जो रो होता है वो ज़ीरो की तरफ़ अप्रोच करता है। और उस समय हमारा जो ये जो जो ये लाइन है, ये एक्सपेल कर जाती है। तो सुपर कंडक्टर मतलब जिसका रेजिस्टेंस ज़ीरो हो गया, यानी रेजिस्टिविटी ज़ीरो हो गई, और उस समय उसमें से लाइनें बाहर चली जाती हैं। तो क्या ऐसा तो नहीं है कि दोनों एक ही बातें हैं? लाइनों का बाहर जाना, मटेरियल का डाइलेक्ट्रिक की तरह से शो होना ही रजिस्टिविटी ज़ीरो होने के लिए जिम्मेदार है। आपने कहा मटेरियल कैसा हो गया? डाइलेक्ट्रिक बन गया। डाइलेक्ट्रिक मतलब उसके लिए जो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी है उसकी वैल्यू माइनस वन हो गई, अंदर से मैग्नेटिक फ़ील्ड ज़ीरो हो गया। तो चूँकि मैग्नेटिक फ़ील्ड ज़ीरो हो जाता है, इसीलिए रजिस्टिविटी ज़ीरो हो जाती है, इसीलिए रो की वैल्यू ज़ीरो हो जाती है। तो बी का बी ज़ीरो होना, रजिस्टिविटी ज़ीरो होना, रजिस्टिविटी रेजिस्टेंस ज़ीरो होना, रजिस्टिविटी ज़ीरो होना और बी का एक्सपेल हो जाना, ये सब एक ही चीज़ है। और साथ ही साथ डाइइलेक्ट्रिक बिहेवियर का आ जाना, ये सब क्या आपस में जुड़ी हुई चीज़ें हैं। ऐसा तो नहीं है कि ये सब एक ही घटना के अलग अलग पहलू हैं, हमें अलग अलग हम देख रहे हैं कि चूँकि मटेरियल डाइलेक्ट्रिक हो गया इसीलिए उसके अंदर मैग्नेटिक फ़ील्ड ज़ीरो हो गई, इसीलिए उसका काई माइनस वन हो गया, इसीलिए उसका रेजिस्टेंस ज़ीरो हो गया। ऐसा तो नहीं कि सब चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं। तो हमें एक जगह पे ये देखना है कि रजिस्टिविटी ज़ीरो होना एक अलग चीज है, मैग्नेटिक लाइन का बाहर निकल के जाना एक अलग चीज है। रजिस्टिविटी ज़ीरो हो गई इसीलिए ही मैग्नेटिक लाइन बाहर चली गई, this is not the actual relation. अभी थोड़ा सा और इसको मैथमेटिक्स करोगे तब आप लॉजिक को और अच्छे समझ पाओगे। है थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लॉजिक है। एक फॉर्मूला होता है, अगेन मैं वही रेफरेंस दूँगा आपको इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म में। इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म में हम दो चीजें डिफाइन करते हैं। अगर कहीं करंट फ्लो कर रहा है तो वहाँ करंट डेंसिटी होती है और एक इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है जो कि करंट को फ्लो करा रही है। तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और करंट डेंसिटी के बीच में एक रिलेशन होता है।
कि electric field is equal to resistivity time current density, ये फॉर्मूला होता है। जब भी हम किसी मटेरियल की, किसी करंट कैरिंग कंडक्टिंग मटेरियल की, जहाँ करंट फ्लो हो सकता है, जहाँ इलेक्ट्रॉन फ्री है, अगर हम वहाँ पर बात करें तो हर उस जगह पर रेजिस्टिविटी और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में रिलेशन होता है। अब हम क्या कह रहे हैं, हमारे केस में क्या हुआ, जैसे आपने टेम्परेचर को टीसी के बराबर किया वैसे ही मटेरियल के अंदर से रेजिस्टेंस जीरो हो गया, लगभग जीरो हो गया, यानी उसकी रेजिस्टिविटी जीरो हो गई। अगर ऐसा है तो इस फॉर्मूले के हिसाब से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो जीरो हो जानी चाहिए। देखो मटेरियल सुपर कंडक्टर बना, सुपर कंडक्टर बनने का मतलब रेजिस्टेंस जीरो होना, यानी रेजिस्टिविटी का जीरो हो जाना, और इस फॉर्मूले में अगर ये वैल्यू जीरो हो जाएगी तो इसका मतलब है कि मटेरियल कैसा हो गया, हमारा जो मटेरियल है उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगी। मैक्सवेल के रिलेशन आपने पढ़े हैं, मैक्सवेल का एक रिलेशन है कि डेल क्रॉस बी इज, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं लिखो, del cross E Faraday law is minus D B by D T, ये फॉर्मूला होता है जिसको हम कहते हैं Ampere Faraday law, sorry Faraday law होता है। अब फराडे लॉ क्या कह रहा है, अगर यहाँ ई जीरो है, rate of change of magnetic field produce electric field, अगर यहाँ ई जीरो है तो पूरा टर्म जीरो हो गया, अगर पूरा टर्म जीरो हो गया तो D B by D two क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी कि बी जो होगा वो टाइम के साथ कैसा हो जाना चाहिए, कांस्टेंट हो जाना चाहिए। ये तो हम लोग जानते हैं ना कि किसी, किसी टर्म का अगर डिफरेंशिएशन जीरो हो रहा है, इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि बी जीरो हो जाएगा, इसका ये मतलब है कि वो जो टर्म है वो समय के साथ बदल नहीं रहा, यानी कि बी कांस्टेंट है। अब देखो माइजनर इफेक्ट में क्या देखा, माइजनर इफेक्ट में देखा कि जैसे हम किसी मटेरियल को सुपर कंडक्टर बनाते हैं तुरंत ही मटेरियल के अंदर मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो जाती है, और जब सुपर कंडक्टर बनाते हो तो मटेरियल का रेजिस्टेंस जीरो हो जाता है। तो अब आप ये समझो कि ऐसा नहीं है कि मटेरियल का रेजिस्टेंस जीरो हो जाता है इसीलिए उसके अंदर की मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो जाती है। अगर हम ये देखते तो मटेरियल का रेजिस्टेंस अगर जीरो हो जाएगा तो ये कैलकुलेशन देखो क्या बता रहा है, रेजिस्टेंस जीरो हुआ तो रो जीरो हुआ, रो जीरो हुआ तो ई जीरो हुआ, ई अगर जीरो हो गया तो बी तो कांस्टेंट आना चाहिए। तो किसी मटेरियल का सुपर कंडक्टर बनना और सुपर कंडक्टर बनने के बाद उसके रेजिस्टेंस का जीरो हो जाना एक घटना है। रेजिस्टेंस की जीरो होने की वजह से मटेरियल के अंदर का मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो जाना ये एक अलग घटना है।
ऐसा नहीं है कि रेजिस्टेंस का ज़ीरो ही इस चीज़ को किसी और तरह से मोटिवेट कर रहा है। इसका जो लिंक है मैथमेटिक्स के थ्रू देखोगे तो रेजिस्टेंस ज़ीरो होना तो बी को कांस्टेंट होना बताएगा, लेकिन असल में हम बी को ज़ीरो होता हुआ देखते हैं। तो ये जो बी को ज़ीरो होना वाला जो कंडीशन है, इसे ही माइजनर इफ़ेक्ट कहते हैं कि मटेरियल के अंदर की जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है वो ज़ीरो हो जाती है। तो जिस समय थ्योरी डेवलप हो रही थी, एक्सपेरिमेंट लोग कर रहे थे, उसमें उन्होंने कहा कि भैया अगर आर ज़ीरो बी कांस्टेंट बता रहा है तो हमें प्रयोग में बी ज़ीरो क्यों दिख रहा है? तो इसके बाद एक नए दो भाई आए थे, लंदन ब्रदर्स। तो लंदन ब्रदर्स ने इसकी थ्योरी डेवलप की थी, जिसमें उन्होंने माइजनर इफ़ेक्ट को बिल्कुल सही समझाया था। तो इतना सिंपल सा वहाँ उन्होंने इतना सिंपल सा कैलकुलेशन नहीं है कि एक सिंपल से दो लाइनों में आप झटके में करके बता दो। उन्होंने बाकायदा उस डेरिवेशन को इन्हीं मैक्सवेल इक्वेशन की हेल्प से किया था और बताया था कि देखो आर जब ज़ीरो हो जाता है तो बी जो है वो पूरी तरह से ज़ीरो नहीं होता, बल्कि जो बी की वैल्यू होती है वो किसी constant value time some lambda कुछ ऐसे आती है, एल करके आती है। इस तरह का एक फॉर्मूला बताया उन्होंने कि बी पूरी तरह से ज़ीरो नहीं होता। हाँ, ये टर्म अगर बड़ा हो जाएगा तो ये टर्म बहुत, ये निगेटिव टर्म की वजह से ये टर्म ज़ीरो की तरफ़ अप्रोच करेगा, but it is not exactly equal to zero. जो हम लोग देखते हैं ना माइनर इफ़ेक्ट में zero, zero is not the correct prediction, it is almost zero. तो अब फिर यहाँ से हमारे पास जो लेमडा वैल्यू आती है, इस लेमडा वैल्यू को हम पेनिट्रेशन डेप्थ कहते हैं, इसको हम पेनिट्रेशन डेप्थ कहते हैं। अच्छा, मैं आ, आने वाले समय में कुछ लेक्चर जब हम इसके और करेंगे तो हम आपको एक बार फिर से आ, वो जो लंदन इक्वेशन है उसका डेरिवेशन करा देंगे। इन द मीन वाइल एक वीडियो मैंने शेयर किया है आप लोगों से ग्रुप पर, superconductivity का ही है, हमारा ही वीडियो है चैनल से। तो उसमें एक वीडियो लेक्चर में पूरा लंदन इक्वेशन का डेरिवेशन और पेनिट्रेशन डेप्थ वो सब कुछ डिस्कस किया है। तो हम आपसे एक बार सजेस्ट करेंगे कि एक बार आप जाइएगा और वहाँ जो डेरिवेशन मैंने किया है इसी तरह से आपको होता हुआ दिखेगा, सारे लॉजिक उसमें है, उनको एक बार समझने का प्रयास करिएगा। और उसके बाद अगर वहाँ कोई चीज़ समझ में ना आए तो आप मुझे बताइएगा। तो अगली बार जब हम वो डेरिवेशन आपके पास दोबारा कर रहे होंगे तो उस समय जो भी चीज़ें आपको वहाँ समझ में नहीं आई होंगी उनको आप मुझसे यहाँ से डाउट क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। सो, आज के लिए अपनी क्लास हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं और हम इसको शेयर कर देंगे आपको। और आप अपनी जो स्लाइडें बनाई होंगी आपने अपने प्रेजेंटेशन की, उनको हमें शेयर कर दीजिए। मान लो नहीं बनाई, सपोज चलो मान लेते हैं नहीं बनाई, बालक ही तो हो तुम लोग, तो बना लो। हम्म, जिसने बना दी है वो मुझे शेयर कर दे, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना कि सर मैंने शेयर कर दिया मेल पर। व्हाट्सएप पर थोड़ा सा दिखने में ज़्यादा दिक्कत होती है उसमें। तो आप मेल पे शेयर कर दीजिए और मुझे मैसेज ड्रॉप कर दीजिए कि सर I have share तो मैं मेल खोल के देख लूँगा। और जिन लोगों ने अभी तक नहीं बनाई है तो बना लो भाई, जल्दी से जल्दी बना लो। और उसका भी एक रिकॉर्ड हमें मेंटेन करना पड़ेगा कितनी बार आप लोगों से डिस्कशन हुआ है उसको। ठीक है बच्चों तो ठीक है, अपना ध्यान रखिएगा, फिर अगली क्लास में मिलते हैं हम आप लोगों से।
Thank you sir.
Welcome बेटा, वेलकम.
Thank you, sir.